तो वेलकम हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में करमचारियों पैंसनर्स और फैमली पैंसनर्स के लिए इस्पेशली पैंसनर्स और फैमली पैंसनर्स के लिए मैं बहुत ही इंपोर्टेंट ये वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें करमचारियों पेंसनस और फैंबली पेंसनस के लिए उनकी जो पैंसन है उनको कितनी मिलने वाली है चाहे वो 4th पे कमीशन हो 5th पे कमीशन हो 6th पे कमीशन हो या फिर 7th पे कमीशन हो जो आपका कैलकुलेटर है यानि आपकी कौन सी पैंसन है बेसिक पैंसन है नौर्बल पैंसन है इसके लाव आपका रेटार्यमेंट टाइम क्या है क्या है आप इसके लाव कई सारे जो पीरीट्स है यानि फॉर्ट्ट पैंसन शिक्त कामीसन या उकिस्ट पैंसन किसमें हुए है आपका पैंसके क्या है इसके बाद में आप जो है पूरी डेटेल में आप देखपाएंगे कि आपको कितनी pen चुली बढ़ी है कितनी pension आपकी जो है अभी आपको मिलने वाली है या कितनी pension आपको मिल रही है बहुत ही detail में जानेंगे थोड़ा साइव वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन एक ही वीडियो में आप जो है अपनी पूरी pension revised pension family pension और आप इसमें देख पाएंगे इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्त देखिया बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में लास्त तक और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा साथी साथ आप हमारे वीडियो की लेटष नोटिफिकेशन के लिए घंते की निसां को भी प्रेस करिए तब ही आपके पास वीडियो की लेटछ नोटिफिकेशन आप आएगी और आप हमारे विडियो को इसी तरीके से आगे ही वाँच कर पाएंगे आप की स्कीन पर यह नोटिफिकाशन, शुरू से ही यह पोर्टल है जो कि मिनिस्ट्री और परसनल पब्लिक ग्रिव्यांसेंट की तरफ से जारी की जाती है यह वेपसाइट कार्मिक मंत्रार है लोग सिकायत और पैंसन पर यह लिंक जो यह सिकली है मैं आपको डारेक्ट जो हैं डिस्क्रिफ्षण बॉक्स में दाल दूंगा फिर से मैं बोला हूँ क्योंगी बहुत सारे पैंसर और फैंली। सीचिथा नहीं जानते हैं तो आप डिस्क्रिफ्षण बॉक्स, मैं सिधा यह लिंक देखेंगे और一次 में आप अपनी पैंसन केल्कुरोटर जो है आपकी 7 CPC के हिसाब से आपको कितनी पैंसन इस टाइम मिलने वाली है अलग अलग पे लेवल के हिसाब से अलग एलग रीड़ पे की हिसाब से सारी चीज़ें हम डिटेल में जानेंगे तो चलिए आप देख सकते हैं यह डिये CPC के हिसाब से पहला नंबर का पॉइंट देख सकते हैं जिसमें लिखा है Select type of pension तो इसमें आपको मैं बता तूँगा आपको कैसे आपनी pension enhanced pension या family pension आप इसमें चेक कर सकते हैं तो पहली जो आप देख सकते हैं इसमें selected type of pension है तो आप अपनी देखेंगे कि normal pension है आपको देखनी है आपको enhanced family pension देखनी है या family pension देखनी है तीनों मैं बताओंगा आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूद नहीं है सारी चीजे हम detail में जाने हैं पहले हम normal pension चूज कर रहे हैं अब आपकी basic pension हम देख सकते हैं इसमें basic pension आपकी कितनी है आपको इसमें fill करना है और या पर 1 January 26th से लेकर 31 December 2015 से बीच में आप रिटार्मेंट होज़े हैं तो हम देख सकते हैं हम स्पुएंट न पधूपर तो यानि कि हम स्टेक्ट करें थे कि ₹29 कि लेकर करें 3 December 2015 के बीच में इसमें रिटार्मेंट हो आए हम पर भीर आप लेग आप pay scale है, सारी pay scale इसमें दी हुई है, आप जिस भी pay scale के अंदर आते हैं, वह आप देख सकते हैं, इसमें सारे group, सारे kettles की, सारे pay level की इसमें pay scale दे रखी है, तो हम देख सकते हैं, इसमें 4,000 वाला, यानि 2650 से लेकर के, 300 से लेकर के, 4,000 रुपे तक की जो pay level है, वो हम इसमें select कर लेंगे basic pay on retirement तो हम देख सकते हैं कि retirement पर आपको कितनी basic pay मिली suppose हमने आपको कर लिया retirement के बक्त हमको 25 या रुपे के आसपास हमको pension मिली थी आप अपना इसमें choose करके इसके अंदर put up कर सकते हैं आगे आप देख सकते हैं इस सारी चीज़े हो गई है और इसमें आप आपको यह capture के capture को जैसे फिल करेंगे आप अपना जो है सारी चीज़ें clear हो जाएंगी आप अपना capture देख लीजे है capture हमारा थोड़ा सा video लंबा हो सकता क्योंकि आपको pension सारी चीज़ें अभी समझ भी नहीं पाते हैं जान भी नहीं पाते हैं उनके लिए थोड़ा सा सहुलियत हो जाएगा जिनको आता है वो जल्दी से कर लेंगे अब देखें अगला इसमें option आ रहा है get revised pension तो इस पेंशन है basic pension आपकी जो है 31 दिसम्ब 2015 हिसाब से नो जार रुपे थी आपकी बेसिक पे जो है retirement के टाइप चार या पचीज या रुपे थी अब output देखा हमने सारी चीज़ें इसमें कितनी कितनी आने वाली हैं और सारी चीज़ें में इसमें हम आपको अगर देखना है तो फिरसे हम इस लिंक को क्लिक करेंगे और सारी चीजें फिर से हम इसमें देखेंगे देख लिए आप इसमें फिर से हम यूजर इंपुट करेंगे और इसमें लावाद जो है इसमें और भी चीजें थी वो सारी चीजें आपने देखी इसमें आप अपना सारी जो है आप देख सकते हैं आपे सारी चीज़े इसमें लिखी गई है और जो भी इसमें होगा फिगर्स वो आउटपुट में हो जाएंगे क्योंकि पैंसर की जो पैंसर आप अपनी खुदी निकाल सकते हैं तो जो आउटपुट देख सकते हैं बेसिक पैंसर में आपको 2.57 खिसाब से आईगी और बेसिक पैंसर आपकी जो रिवाइज होगी एक जमई 2016 से वह भी सारी आएगी नेट पेबल आपको कितना मिलने वाला है इस सारी चीज़े इसमें आने वाली है तो यह जो है हम कैल्कुलेटर इसमें बहुत इंपोर्टन यह कैल्कुलेटर है फिर से हम बात करते हैं फिर से देखते हैं आपको अगर आपको बड़ी हुई पैंसर देखनी है बड़ी हुई फैमिली पैंसर देखनी है तो हम देख सकते हैं इनहां फैमिली पैंसर हम इस बार हम फैमिली वाला दो यार छे से दो यार पंदरा की बीच में आपका पेस्केल कह रहा इस टाइम पे तो हमने पेस्केल ले लिए आए अठारा सो ठीक है और इसके बाद में हम बाकी चीजे बेसिक पे अगर हम रिटार्मेंट के टाइम पे देखें तो अगर हम यहां पर लेते हैं 15,000 और इसके बाद में फिर से शारी चीजे इसमें फिर से आप फिर आप करेंगे और आप अपना खुद का इसमें चेक कर पाएंगे यह आप लिंक जो है आपने है description box में देखेंगे उसके बाद में वहां से आप देख पाएंगे तो हम revised pension में प्रीज़वाइब कर दिया थि और उपका सारी चीज़ें अर जो सारी चीज़ें इसमें आप देख सकते हैं और यहां पर आप देखिए कि आपकी basic family पेंशन साथ यार रुपे थी अब 31 जनवरी दो यार छे से लिकर के 31 जनवर दो यार बीच के बेट रिटार्यमेंट हुए थे आपका पेस केल्ड जो है अठारा सो था आपका बेसिक पे जो रिटार्यमेंट पर था वो पंद्रह जार रुपे था आप बात करते हैं आपकी फ जोलाई दो यार सोलह से दो परसेंट था और एक जनवरी दो यार सत्ता से चार परसेंट था इसके लाव आप यह मैं आपको रूल्स पहले दिखा चुका हुँ सारे रूल्स है असी से लेकर सो साल तक के बीच में तो यह इंपोर्टन एक पैंसन फैमिली पैंसन रिवाज इससे निकाल सकते हैं यह वीडियो बहुत इंपोर्टन था अच्छा लगा तो लाइक करेगा शेयर करेगा ऐसे वीडियो आपको और चाहिए तो कमेंट बॉक्स में यस लिखेगा इससे आपकी पैंसन फैमिली पैंसन इनहां जो पैंसन आपको कंटिन्यू पता लगता रह है ऐसे वीडियो थोड़े बड़े हो जाते हैं लेकिन डिटेल में होते हैं तो आप